Good morning everyone. Yes, now again I am here for to you. और आज की हिंदी ऑनलाइन क्लास में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। तो हमारे प्यारे बच्चे कैसे हैं? सभी लोग घर पे स्वस्थ हैं, अच्छे हैं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम पुनः आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग फिर से जो हमने अपनी पाठ्य पुस्तक में पाठ बारह खेल जगत की गुड़िया यानी दीपा कर्माकर जी के बारे में पढ़ना आरंभ किया था। उनके बारे में हमने एक साक्षात्कार के द्वारा जाना था कि वे आ, कैसे इस खेल में आई, कैसे उनकी रुचि इसमें जागृत हुई, और फिर हम लोगों ने इस पाठ को समझा। इसके द्वारा फिर हमने अपने अभ्यास प्रश्न किए थे पुस्तक में। हमने आपको एक होमवर्क दिया था, याद कीजिए, कुछ शब्द थे जिनसे आपको वाक्य बनाना था और बाकायदा हमें कुछ बच्चों का कार्य प्राप्त भी हुआ है और बाकी बच्चों के कार्य का हम इंतज़ार कर रहे हैं ताकि आप लोग अपना गृह कार्य हमें समय पर बताते रहें। तो आज हम लोग और थोड़ा आगे बढ़कर इस पाठ के जो प्रश्नोत्तर लेखन का कार्य है उसे आरंभ करने वाले हैं। तो सभी बच्चे पहले क्या करेंगे, अपनी पुस्तक और अपनी नोटबुक यानी कि उत्तर पुस्तिका और अपनी पेन लेकर रेडी हो जाइए। ठीक है, अपनी पुस्तक में पेज नंबर पचासी और छियासी ओपन कर लीजिए बेटा, और छियासी, ठीक है। क्योंकि ये जो अभ्यास प्रश्न का कार्य है वो हमें अपनी पुस्तक में बीच में दिया गया है। तो सबसे पहले जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, अपने पाठ के अंतर्गत जो श्रुत लेख के शब्द आए हैं उन्हें हम करते हैं। तो ध्यान रखिए, श्रुत लेख सुनकर किया जाता है, तो हम यहाँ पर उन शब्दों को बोल भी रहे हैं और लिख भी रहे हैं। तो आप हमेशा की तरह उसके लिए बाकायदा दो रेखाएं बीच में खींचेंगे और दो बार स्वयं से पुनः उनका उच्चारण करके लिखेंगे बेटा। ठीक है, चलिए, तो ये पहला वाला हम क्या लिख रहे हैं अपना श्रुत लेख। ठीक है, इसमें देखिए बेटा हम कुछ शब्द यहाँ पर लिख रहे हैं और इन्हें दो बार आपको स्वयं लिखना है। तो पहला शब्द है हमारा दिनचर्या। दिनचर्या। दिनचर्या का मतलब क्या होता है? जो हमारे पूरे दिन भर के काम होते हैं उनका क्रम से लिखना या उनको क्रम से रखना। दूसरा है हमारा ओलंपिक। ओलंपिक।
है ना। शब्दों में और वर्णों में पर्याप्त दूरी रखेंगे। आरंभ से ही अपने कार्य में, अपनी वर्तनी में शुद्धता रखें, साफ और स्पष्ट लिखते जाएं आप लोग। अगला शब्द है प्रशिक्षक। जो सिखाने वाले होते हैं ना, ट्रेनर, उन्हें कहा जाता है प्रशिक्षक। अगला शब्द है हमारे पास पत्रकार, है ना। इसके बाद में एक शब्द हमें आया था निदेशक, निर्देश देने वाला, निदेशक। अगला जो आपका श्रुत लेख का शब्द है वह है संतुलन। संतुलन, ठीक है। इसके पश्चात आपको एक शब्द इसमें दिया गया है बेटा, व्यक्तित्व। व्यक्तित्व, ठीक है। और अंतिम शब्द जो है वह हमें दिया गया है कांस्य पदक, है ना। तो इस तरह से हमने ये कुछ शब्द यहाँ पर श्रुतलेख में लिखे हैं। आप लोग इन्हें एक बार हमारे साथ लिखेंगे और दो बार उच्चारित करेंगे और स्वयं इसे पुनः लिखेंगे। इसके पश्चात बेटा हमें शब्दार्थ लेखन का कार्य है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अपने कार्य समाप्ति के पश्चात एक रेखा खींचिए और फिर यहाँ से अगला वाला जो है शब्दार्थ लेखन का कार्य आरंभ करिए। शब्दार्थ लेखन, शब्दार्थ लेखन के लिए पुनः हम क्या करते हैं, यहाँ बीच में एक रेखा डालते हैं बेटा इस तरह से। क्योंकि हम लोग क्या करने वाले हैं, शब्दार्थ लेखन में एक और हम शब्द लिखते हैं बेटा और दूसरी ओर क्या करते हैं, उसका अर्थ लिखते हैं, है ना। तो पहला शब्द है मार्गदर्शन। मार्गदर्शन, मार्गदर्शन का अर्थ होता है बेटा रास्ता दिखाना। हमारे जो प्रशिक्षक होते हैं वे हमारा मार्गदर्शन करते हैं, ठीक है। फिर अगला शब्द है चेष्टा। चेष्टा का मतलब होता है प्रयास या कोशिश।
प्रयास। तीसरा शब्द हमें दिया गया है प्रमाण। प्रमाण का मतलब होता है साक्ष्य या तथ्य, है ना। फिर आपको एक शब्द इसमें दिया है भारोत्तोलन। भारोत्तोलन, है ना। भारोत्तोलन का अर्थ क्या होता है, कोई बता सकते हैं? वजन उठाने से संबंधित खेल। वजन उठाने से संबंधित खेल। थोड़ा बड़ा है अर्थ, क्योंकि ये एक खेल होता है जिसमें ये कार्य किया जाता है और उसके आधार पर ही उस खेल का नाम रखा गया है। फिर एक आपको शब्द दिया गया है बेटा दिनचर्या। जैसा कि अभी हमने आपको समझाया भी था दिनचर्या का अर्थ, है ना। आप अभी आगे देखेंगे और पाठ में भी हम पढ़ चुके हैं कि जो आपकी दीपा कर्माकर जी हैं उनका जो दिनचर्या है वो कितना व्यस्त वाला है। दिनचर्या का मतलब होता है दिन भर के काम का लेखा जोखा, है ना। दिन भर के कार्यों का या काम का लेखा जोखा, ठीक है। लेखा जोखा मतलब हिसाब किताब रखना। चलिए तो आप जल्दी से इस कार्य को कर लीजिए, फिर हम यहाँ से हटा देंगे, क्योंकि ये शब्द और ये कार्य बेटा आपकी पुस्तक में भी आपको दिया गया है, तो आप बहुत आसानी से वहाँ से भी लिख सकते हैं, आपको ऐसी कोई परेशानी नहीं आएगी। तो हम तब तक इस तरफ का कार्य जो है वह हटा रहे हैं, क्योंकि हमारे प्रश्नोत्तर जो हैं वे थोड़े से विस्तारित रूप में हैं और उन्हें लिखने के लिए हमें एक पर्याप्त समय की आवश्यकता है। और वैसे भी जिस तरह से आप बड़ी कक्षा में जा रहे हैं, आपको अपना लेखन की जो गति है वो थोड़ी सी बढ़ानी होगी बेटा, है ना। इसे हम एक बार और थोड़ा सा साफ कर लेते हैं ताकि आप लोगों को यहाँ पर कार्य स्पष्ट रूप से दिखाई दे, ठीक है।
चलिए बेटा, हमारा पहला प्रश्न है। पहले तो हम लोग क्या करते हैं, हेडिंग डाल देते हैं यहाँ पर, इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न आपकी पुस्तक में दिया गया है, कोई बच्चे पढ़ेंगे क्या हमारे लिए उसे? क। देखिए बेटा, प्रश्न नंबर क हमें दिया गया है, दीपा की प्रमुख उपलब्धियां। दीपा की प्रमुख उपलब्धियां, उपलब्धियां मतलब अचीवमेंट्स, उपलब्धियां कौन कौन सी हैं? कौन कौन सी हैं? ठीक है, उत्तर हम लिख रहे हैं। तो दीपा की प्रमुख उपलब्धियां हमने पाठ के आरंभ में पढ़ी थी कि जो मुख्य उपलब्धि उन्हें प्राप्त हुई थी वो थी, एक तो उन्हें जो ओलंपिक गेम्स थे उसमें उन्हें चौथा स्थान प्राप्त हुआ था, कॉमनवेल्थ गेम्स में उन्हें कांस्य पदक प्राप्त हुआ था। तो इस कार्य को हम एक व्यवस्थित रूप से लिख लेते हैं। दीपा की प्रमुख उपलब्धियां उपलब्धियां कौन सी हैं? सन दो हज़ार चौदह में सन दो हज़ार चौदह में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स में कांस्य पदक एवं सन दो हज़ार सोलह में रियो ओलंपिक रियो में आयोजित ओलंपिक खेलों में आपको पता है जो ओलंपिक गेम्स होते हैं ना, वो लगभग हमारे विश्व के सभी देश के जो खिलाड़ी हैं वो उसमें भाग लेते हैं। तो एक तरह से वो खेलों में सबसे बड़ा वाला खेल आयोजन माना जाता है बेटा, है ना। कम से कम शायद एक सौ तैंतीस के लगभग में कुछ देश होते हैं और कुछ ज़्यादा कम भी हो सकते हैं। तो इतने सारे देशों के खिलाड़ी इस खेल आयोजन में पार्टिसिपेट करते हैं, तो एक बहुत प्रतिष्ठा की बात हो जाती है। ऐसे खेल में देखिए आयोजित ओलंपिक खेलों में ओलंपिक खेलों में चौथा स्थान प्राप्त करना है, पूर्ण विराम। ठीक है। इसके पश्चात प्रश्न नंबर ख, देखने में उत्तर आपको अवश्य थोड़ा बड़ा लग रहा होगा बेटा, किंतु जो हमें प्रश्न पूछा गया है उसका सही सही और सटीक जवाब देना हमें बनता भी है और वही तो उसका उत्तर है। क्योंकि अगर आप उत्तर को लिखने में शब्दों को इधर उधर करेंगे या कम ज़्यादा करेंगे तो शायद वो उसका अर्थ खो देता है। तो कई बार हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। प्रश्न नंबर ख, दीपा ने अपने परिवार के बारे परिवार के बारे में क्या बताया? के बारे में क्या बताया था, कोई बता सकते हैं? उन्होंने अपनी पूरी फैमिली के बारे में बताया था सेकंड क्वेश्चन में, है ना। चलिए हम ही बता देते हैं कि उन्होंने क्या बताया था। दीपा ने अपने परिवार के बारे में बताया कि परिवार के बारे में बताया कि उनके पिता जो हैं, है ना, भारोत्तोलन के कोच हैं। उनके पिता भारोत्तोलन जो खेल है बेटा के कोच हैं और माँ घर का काम संभालती हैं, घर का काम संभालती हैं। साथ ही उन्होंने कुछ और भी बताया था, वे दो बहनें हैं। कितनी बहनें हैं? दो बहनें हैं। और बड़ी बहन पूजा कर्माकर और बड़ी बहन पूजा कर्माकर जो है उनकी शादी हो गई है, की शादी हो गई है। तो आप लोग शीघ्रता से इस उत्तर को पूर्ण कर लीजिए ताकि हम इसे यहाँ से हटाकर अगला कार्य लिख सकें बेटा। चलिए, इसके पश्चात हम ऊपर वाले प्रश्न को यहाँ से हटा रहे हैं बेटा, है ना, क्योंकि हमारे पास समय की थोड़ी सी कमी भी हो जाती है और इतनी देर तक तो हमें अपना अगला कार्य भी पूर्ण करना होता है, है ना। और यदि आप लोग हमारे साथ लिख रहे हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
प्रश्न नंबर तीन में उन्होंने दीपा की दिनचर्या पूछी है बेटा। किसी की दिनचर्या बहुत छोटी होती है, किसी की दिनचर्या बहुत लंबी होती है। अब आप कहेंगे मैम छोटी और बड़ी कैसे हो सकती है, दिन तो वही का वही निकलता है, है ना। लेकिन यदि आप एक उसी दिन में बहुत सारे कार्य करते हैं, सतत लगातार कुछ कार्य करते ही जाते हैं एक के बाद एक, तो आपकी दिनचर्या कैसी होती है? व्यस्त हो जाती है। लेकिन यदि आप अपने पूरे दिन में सिर्फ कुछ काम कर रहे हैं, बाकी समय में आप अवकाश ले रहे हैं, आराम कर रहे हैं, तो आपकी दिनचर्या बहुत छोटी मानी जाएगी। उठे, ब्रश किया, नाश्ता किया, नहा लिए, पढ़ लिया, सो गए। उठे, फिर नाश्ता किया, फिर टीवी देख ली और सो गए। तो ये तो बहुत छोटी दिनचर्या हुई, इसमें कुछ स्पेशल तो है ही नहीं। लेकिन दीपा की दिनचर्या हमें लिखना है, है ना, क्योंकि एक अच्छे महान व्यक्ति के बारे में हम लिख रहे हैं, तो कुछ तो उनमें स्पेशलिटी होगी, तभी तो उनका इंटरव्यू लिया है ना हमने। चलिए, तो आखिर क्या है दीपा की दिनचर्या में स्पेशल? सबसे पहले क्या होता है मालूम? सुबह वो सात बजे उठती हैं। सुबह सात बजे उठकर जल्दी से जल्दी से तैयार होकर नाश्ता करने, क्योंकि नाश्ता तो करेंगी ना, खिलाड़ी है। नाश्ता करने के बाद प्रैक्टिस के लिए जाती हैं, अभ्यास के लिए जाना, अभ्यास के लिए जाना। फिर त्रिपुरा खेल विभाग में, फिर त्रिपुरा खेल विभाग में सहायक निदेशक सहायक निदेशक के पद पर हैं वे, तो निदेशक का कार्य देखना, ये भी उनके डेली रूटीन का एक अंग है बेटा। हम प्रश्न नंबर दो भी यहाँ से हटा रहे हैं बेटा।
देखिए ये तो हुआ उनका दोपहर तक का कार्य। फिर दोपहर के बाद में क्या करती हैं वे, वो भी हम यहाँ पर लिखते हैं। चलिए, वहां पर वो जाती हैं, फिर वहां से जब वे वापस आती हैं, है ना, वहां से साढ़े तीन बजे, देखिए दोपहर तो हो गई उनकी, वहां से साढ़े तीन बजे क्या करती हैं वे, जिम जाकर अभ्यास करती हैं। जिम जाकर अभ्यास करना और अंत में और अंत में यानी कि वहां से आते आते उन्हें रात हो जाती है, अंत में रात को घर लौटकर पढ़ाई करना, लौटकर पढ़ाई करना दीपा की दिनचर्या है। दीपा की दिनचर्या है। चूँकि हमारे इस पार्ट में आप देख रहे होंगे कि प्रश्नों के जो उत्तर है वो थोड़े से दीर्घ होते जा रहे हैं, लेकिन बेटा हमने अभी कहा था कि जैसा प्रश्न होता है वैसा ही उसका उत्तर भी होता है, और यदि उत्तर व्यवस्थित ना हो तो उसे समझने में दिक्कत आती है। तो अगर लिखते समय उसकी लंबाई चौड़ाई थोड़ी बढ़ जाए तो उसके लिए आप लोग बिल्कुल भी ना घबराएं, बल्कि उन वाक्यों को, उनको उत्तर को आप पढ़िए, तो जब भी आप उसे लिखने बैठेंगे वो आपको सरल ही लगेंगे। साधारण सी बात देखिए, सुबह सात बजे उठना, जल्दी से तैयार होना, नाश्ता करना, नाश्ते के बाद अभ्यास के लिए जाना, फिर त्रिपुरा खेल विभाग में सहायक निदेशक का कार्य करने जाना, है ना, वहां से साढ़े तीन बजे जिम जाकर अभ्यास करना, अंत में रात को घर लौटकर पढ़ाई करना, ये सब उनके डेली रूटीन के एक के बाद के एक काम है बेटा। तो आप उनको काम की तरह याद कीजिए तो आपको ये उत्तर बड़े नहीं लगेंगे बल्कि पढ़ने में आसान लगेंगे। ठीक है, चलिए इसके पश्चात हम अगला प्रश्न लिख रहे हैं।
प्रश्न नंबर घ, अपनी पढ़ाई और प्रैक्टिस के बारे में, अपनी पढ़ाई और प्रैक्टिस के बारे में दीपा ने क्या बताया? दीपा ने क्या बताया? सभी लोग इस प्रश्न को उतार लीजिए, अपनी कॉपी में लिख लीजिए बेटा। और ज़्यादा व्यवस्थित रूप से लिखने के लिए आपके पास पुस्तक है। ओके, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने अपना उत्तर लेखन का कार्य कर लिया होगा। तो मैं इसे यहाँ से हटा रही हूँ बच्चों। वैसे एक बात आपसे कहना चाहूँगी बेटा, मौसम बदल रहा है और फिर से मौसम में हल्की सी गर्मी आ रही है, ठंड हल्की सी कम हो गई है और बदलता मौसम जो होता है बेटा वो हमें बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। तो इन दिनों आप लोग थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए ताकि आप बदलते मौसम के साथ में बीमार ना हो, है ना। चलिए हम अपना उत्तर शुरू कर रहे हैं। उत्तर नंबर घ। उत्तर नंबर घ में देखिए, दीपा ने बताया कि अब हम ये पूरी चीज़ नहीं लिख रहे कि पढ़ाई और प्रैक्टिस के बारे में, हम अपना उत्तर यहीं से शुरू कर रहे हैं। दीपा ने बताया कि वे क्या करती हैं, मैं प्रैक्टिस करने के बाद मैं प्रैक्टिस करने के बाद क्या करती हूँ, घर आकर पढ़ाई पर भी ध्यान देती हूँ। घर आकर पढ़ाई पर भी ध्यान देती हूँ। पढ़ाई पर भी ध्यान देती हूँ। पूर्ण विराम लगा दीजिए। इसके पश्चात प्रश्न नंबर अंक। प्रश्न नंबर अंक हमें दिया है कि लड़कियां हर मोर्चे पर, लड़कियां हर मोर्चा मतलब कोई बता सकता है मोर्चे का मतलब क्या होता है? मोर्चा यानी कि फील्ड है ना। वैसे तो मोर्चे का मतलब होता है जंग का मैदान, बट यहाँ मोर्चे का मतलब होता है फील्ड, चाहे वो लड़ाई का मैदान हो या आपके पढ़ाई का क्षेत्र हो, है ना। तो उस जो प्लेस होता है बेटा उसे कहते हैं मोर्चा। ठीक है, लड़कियां हर मोर्चे पर खुद को साबित कर रही हैं, कर रही हैं। दीपा ने ऐसा कब कहा और क्यों? दीपा ने ऐसा कब कहा और क्यों? ठीक है, चलिए तो हम इसका उत्तर आरंभ करते हैं। क्योंकि हमारे एक ही प्रश्न में बेटा दो प्रश्न छुपे हैं, है ना। अब चूंकि हमें यहाँ बताना पड़ेगा कि आखिर दीपा जी से ऐसा क्या पूछा गया जिसके आंसर में उन्होंने ये चीज कही थी बेटा। ठीक है, चलिए पत्रकार द्वारा पत्रकार द्वारा यह पूछने पर क्या पूछा था कि कि एक लड़की के रूप में, एक लड़की के रूप में आपको अभी कुछ आपको अभी कुछ साबित करना है, साबित करना है, प्रश्न पूछा था तो प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए बेटा, क्योंकि पत्रकार ने ये पूछा था कि अभी भी लड़कियां अपना जो है वो बेस्ट दे रही हैं, तो एज अ गर्ल आप भी अभी कुछ और साबित करना चाहती हैं, कुछ ऐसा रह गया है जो दूसरी लड़कियां नहीं कर पाई हो। तो दीपा जी ने बहुत जवाब दिया था कि सिंधु जी और जो कि हमारी दूसरी खिलाड़ी हैं साक्षी मलिक जी, ये लोग ऑलरेडी गर्ल्स की पावर को साबित कर चुकी हैं कि वो भी एक बहुत अच्छी प्लेयर हो सकती हैं, तो अब मेरे लिए इतना कुछ बाकी नहीं रह गया है। हाँ, लेकिन फिर भी मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि जिस तरह से हमारे देश में लड़कियाँ आगे बढ़ रही हैं और वे अपने आप को साबित कर चुकी हैं, है ना। दीपा ने तो ये तो जवाब हो गया। अब दीपा ने ऐसा कहा, ऐसा कहा। सेकंड क्वेश्चन था क्यों, क्योंकि उनके अनुसार, क्योंकि उनके अनुसार, है ना, ये उनके विचार थे ना, हमारे देश की लड़कियां, हमारे देश की लड़कियां क्या कर रही हैं, किसी से कम नहीं है, किसी से कम नहीं है। और क्या हुआ था, वे आगे बढ़ रही हैं, वे आगे बढ़ रही हैं। याद है किसी ने और ने भी ये वाक्य कहा था, बस कहने वाले ने ये कहा था कि हमारी लड़कियां भी किसी लड़कों से कम नहीं हैं। याद आया किसने कहा था? हाँ, जो आपने अगर दंगल देखी होगी तो सबको अच्छे से याद होगा। एक पिता जो चाहता था कि वो अपने देश के लिए गोल्ड मेडल लाए ओलंपिक्स में, वो नहीं ला पाए, लेकिन उन्होंने अपना सपना अपनी बेटियों के द्वारा पूरा किया, क्योंकि उनको ये लगता था कि बेटियां जो होती हैं, लड़कियां भी लड़कों से कम नहीं होती हैं। जो काम लड़के कर सकते हैं वो लड़कियां भी कर सकती हैं। अगर लड़के देश का सम्मान बढ़ा सकते हैं तो लड़कियां भी देश का अभिमान बढ़ा सकती हैं, फिर वो चाहे खेल के क्षेत्र में हो, चाहे वे आ, किसी भी मोर्चे पर हों। और उन्होंने अपनी बेटियों के साथ वो मेहनत की और उनकी बेटियों ने उस सपने को पूरा किया और ये साबित किया कि लड़कियां भी किसी से कम नहीं होती हैं। बबीता फोगट या गीता फोगट का नाम लेने की मुझे ज़रूरत नहीं है, आप सब लोग उन्हें अच्छे से जान चुके हैं, है ना। और उसी क्रम में जो दीपा कर्माकर जी हैं वे भी आगे बढ़ रही हैं। वे लड़कियों को और साबित करने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ वे उनका सहयोग कर रही हैं कि हाँ आप लोग अकेले नहीं हो, मैं भी आपके साथ हूँ। ठीक है, तो ये प्रश्न उत्तर हमारे आज यहीं समाप्त हो रहे हैं बेटा। और यदि आपको किसी तरह की कोई परेशानी है तो आप बाकायदा हमसे पूछ सकते हैं, लेकिन प्लीज़ बेटा लेखन का कार्य बहुत ही शुद्धता और सुंदरता के साथ में पूर्ण कीजिएगा। ये नहीं कि आंसर लंबा है या बड़ा सा दिख रहा है तो आप हौच पौच कर दें या एक दूसरे में मिक्स कर दें। ठीक है, व्यवस्थित रूप से लिखिए और उसको लर्न करते समय सिर्फ लर्न करने के हिसाब से मत करिए, उसको समझिए, आपके लिए उसको याद रखना आसान हो जाता है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, हम अपने अगले लेक्चर में फिर से एक नए पार्ट के साथ, एक नए विषय के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए मैं आपको फिर यही एक संदेश दूंगी कि प्लीज़ बदलते मौसम, बदलते एटमॉस्फेयर, बाहर जो भी हो रहा है उससे खुद को बचा कर रखिए, अपना स्वास्थ्य बनाए रखिए और घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।